हेलो दोस्तों, आप लोग देख रहे हैं माउंट एजुकेशन। आज हम इस वीडियो के अंदर अपने b.com और b.com Hons के स्टूडेंट्स का एक इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट जिसका नाम है Financial Accounting, उसको स्टार्ट करने जा रहे हैं। उसमें सबसे पहला सब चैप्टर जो हम पढ़ना शुरू करेंगे वो होगा हमारा Accounting for Depreciation. तो आइए दोस्तों अपनी क्लास स्टार्ट करते हैं। उससे पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। आज हम एक चैप्टर स्टार्ट करने जा रहे हैं जिसका नाम है Accounting for Depreciation, यानी हम Depreciation के अकाउंटिंग करना सीखेंगे इस चैप्टर के अंदर। बेसिकली इस चैप्टर से जो है एक प्रैक्टिकल क्वेश्चन बनने के चांसेस ज़्यादा होते हैं, इसीलिए हम जो है इस चैप्टर को सबसे पहले प्रैक्टिकल पॉइंट ऑफ व्यू से करेंगे। यानी मैं इस चैप्टर के अंदर जो है आपको थ्योरी के ऊपर फोकस नहीं डालूंगा, रेदर देन आपके प्रैक्टिकल के ऊपर फोकस हमारा ज़्यादा रहेगा और हम थ्योरी को सिर्फ उतना ही समझेंगे जितना हमारे प्रैक्टिकल के लिए रेलिवेंट होगा। हम ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिकल क्वेश्चन को करेंगे अपने इस चैप्टर में। तो सबसे पहले बात करते हैं Depreciation की। अब देखो Depreciation क्या होता है, Depreciation किसके ऊपर लगता है, तो मैं आपको बता दूं Depreciation जो है असेट के ऊपर लगता है। तो सबसे पहले हमें ये पता होना चाहिए कि असेट क्या होता है। असेट का एक सिंपल मीनिंग है, मैं आपको बता दूं, आपको दो कंडीशन चेक करनी है। पहली, अगर आपको कोई भी चीज़ फ्यूचर इकोनॉमिक बेनिफिट दे रही है, अब फ्यूचर इकोनॉमिक बेनिफिट का मतलब हो गया फ्यूचर में मॉनेटरी बेनिफिट दे रही है, और दूसरी चीज़ वो आपके या तो आपकी खुद की है ओन्ड और कंट्रोल्ड, या तो वो आपकी खुद की है या फिर आपका उस पर पूरा का पूरा कंट्रोल्ड है, तो वो चीज़ आपके लिए एसेट है। सिंपल सी एक डेफिनेशन है, एनीथिंग which gives. दो कंडीशन चेक करनी है किसी भी चीज़ को एसेट कहना है कि नहीं कहना। पहली, अगर वो आपको फ्यूचर में इकोनॉमिक बेनिफिट दे रही है। दूसरी बात कि या तो वो चीज़ आपकी है या फिर आपका उस पर पूरा कंट्रोल है। अगर ये दो कंडीशन पूरी होती है तो वो चीज़ आपके लिए एसेट है। एग्जाम्पल अगर मैं इसकी बात करूँ, land, building, furniture, cash, copyright, trademark etcetera, बहुत सारे एग्जाम्पल्स हो सकते हैं। अब बात करते हैं एसेट। एसेट भी फर्दर दो कैटेगरीज में डिवाइडेड है, एक करंट एसेट और दूसरी नॉन करंट एसेट। हम नॉन करंट एसेट को फिक्स एसेट भी बोलते हैं। फिक्स एसेट भी हमारी फर्दर दो कैटेगरी में डिवाइडेड होती हैं, एक टेंजिबल एसेट्स, दूसरी इंटेंजिबल एसेट्स। टेंजिबल एसेट्स से रिलेटेड जो है हमारे पास ए एस टेन है और इंटेंजिबल एसेट्स से रिलेटेड हमारे पास ए एस ट्वेंटी सिक्स है। टेंजिबल एसेट्स को ही ए एस टेन ने एक नया नाम दिया है जिसका नाम है, आजकल कहा जाता है प्लांट प्रॉपर्टी एंड इक्विपमेंट। इसका मतलब ही फिक्स एसेट होता है या मैं कहूँ टेंजिबल एसेट्स होता है। इसके बाद देखते हैं हमारे करंट एसेट क्या होते हैं, फिक्स एसेट क्या होते हैं, टेंजिबल एंड इंटेंजिबल एसेट क्या होते हैं। अगर मैं करंट एसेट की बात करूँ तो करंट एसेट होने के लिए आपकी सिर्फ एक ही शर्त होनी चाहिए, और वो शर्त क्या है? अगर कोई भी एसेट आपने इस पर्पज़ से परचेस किया है कि आप उसको कन्वर्ट कर दोगे कैश के अंदर within a short period of time, और ये short period of time accounting ने एक साल दिया हुआ है, मतलब आपके पास कोई एसेट है और आपका उस एसेट को परचेज करने का एक ही पर्पस है कि आप उसको within a short period of time cash में कन्वर्ट करने जा रहे हो, यानी विद इन अ वन ईयर वो एसेट अगर आपकी कैश में कन्वर्ट हो जाती है तो वो एसेट आपके लिए करंट एसेट कहलाएगी। एग्जाम्पल की मैं इसकी बात करूँ तो वो होते हैं हमारे पास गुड्स और स्टॉक। हम गुड्स का या फिर स्टॉक का है, इसको ऑर्गेनाइजेशन परचेज क्यों करती हैं? ताकि इसको रीसेल कर सके और जल्दी जल्दी जो है इसको कैश में कन्वर्ट कर सके। डेटर, ये भी हमारे शॉर्ट टर्म पीरियड के लिए होते हैं, विद इन वन ईयर ये भी कैश में रियलाइज हो जाते हैं। बिल रिसीवेबल, ये भी हमारा रियलाइज हो जाता है विद इन वन ईयर। तो ये सब हमारे करंट एसेट के एग्जाम्पल हो गए। बाकी डिटेल में हम चर्चा इनके ऊपर नहीं करेंगे क्योंकि हमारा फोकस इस समय Depreciation चैप्टर के ऊपर है। जब कभी हम अकाउंटिंग टर्म्स के ऊपर बात करेंगे या बेसिक अकाउंटिंग टर्म्स का चैप्टर करेंगे तो उस दिन जो सभी छोटे-छोटे पॉइंट्स के ऊपर डिटेल में बात करेंगे। अभी हमारा मेन फोकस है हमारे प्रैक्टिकल क्वेश्चंस के ऊपर। अगर मैं फिक्स एसेट की बात करूँ तो फिक्स एसेट का मतलब होगा, fix asset are those assets which are held by an entity और enterprise not with the purpose of resale. यानी असेट खरीदने का पर्पस रीसेल करना नहीं है, यानी असेट खरीदने का पर्पस असेट को कैश में कन्वर्ट करना नहीं है, बल्कि उसको एज एन इन्वेस्टमेंट या फिर फॉर प्रोड्यूसिंग गुड्स और सर्विसेज, या फिर गुड्स और सर्विसेज प्रोड्यूस करने के लिए असेट को रखना पर्पस है। यानी असेट खरीदने का पर्पस रीसेल करना नहीं है, बल्कि एज एन इन्वेस्टमेंट उसको रखना पर्पस है ताकि उससे फ्यूचर में रिटर्न आ सके या फिर उससे गुड्स और सर्विसेज को प्रोड्यूस कर सके हम। जैसे कि मशीनरी, मशीनरी हमारी फिक्स असेट होती है और उससे जो है हम कई सालों तक गुड्स और सर्विसेज को प्रोड्यूस करते हैं, तो इसीलिए वो एग्जाम्पल हो गया हमारे फिक्स एसेट का। अब सवाल आता है हम एसेट और फिक्स एसेट आखिर पढ़ा क्यों, जाना क्यों? क्योंकि Depreciation जो है ना वो एसेट के ऊपर चार्ज होता है और वो भी फिक्स एसेट के ऊपर चार्ज होता है। यानी Depreciation जो है करंट एसेट के ऊपर चार्ज नहीं होता, सिर्फ फिक्स एसेट के ऊपर चार्ज होता है। तो आपको ये तो पता होना चाहिए कि आखिर फिक्स एसेट होती क्या है। अब आगे बात करते हैं, फिक्स एसेट जो होती हैं ये भी फर्दर दो कैटेगरी में डिवाइड होती हैं। अभी हमने देखा था एक टेंजेबल एसेट, दूसरी इनटेंजेबल एसेट। बहुत आसान है दोनों के बीच डिफरेंस। टेंजेबल एसेट का सिंपली मीनिंग होता है कि अगर आप किसी एसेट को, अगर आप किसी फिक्स एसेट को सीन और टच कर सकते हो, यानी देख सकते हो और छू सकते हो, तो वो चीज़ आपके लिए टेंजेबल एसेट कहलाती है। डेफिनेशन क्या है इसकी? Asset which have physical existence, यानी किसी चीज़ की अगर फिजिकल एग्जिस्टेंस है that is they can seen and touch, यानी आप उसको देख सकते हो और टच कर सकते हो, तो वो चीज़ आपके लिए टेंजेबल एसेट कहलाती है। एग्जाम्पल क्या है हमारे पास? Land, building, machinery, computer, furniture etcetera. कई सारे एग्जाम्पल हो सकते हैं। उसके बाद मैं बात करूँ इंटेंजिबल एसेट।
ठीक इसका अपोजिट, यानी ऐसी एसेट जिसको आप देख नहीं सकते और टच नहीं कर सकते। इसके एग्जाम्पल क्या है हमारे सामने? Patent, goodwill, trademark, computer software. अब आप कंप्यूटर सॉफ्टवेयर को देख सकते हो, टच कर सकते हो? नहीं। उसमें कंप्यूटर सॉफ्टवेयर जो होता है एक सीडी में डला होता है, डीवीडी में डला होता है, तो वो डीवीडी को आप देख सकते हो, यानी ऊपर से आप जिस चीज़ में आया है उसको देख सकते हो, लेकिन कंप्यूटर सॉफ्टवेयर को तो एग्जैक्टली आप देख नहीं सकते ना, सीन नहीं कर सकते, टच नहीं कर सकते, लेकिन वो एसेट होती है ऑर्गेनाइजेशन का में एक बहुत इंपॉर्टेंट एसेट होती है। उसके अंदर जो है काफ़ी ज़्यादा डाटा स्टोर होता है, तो वो बहुत इंपॉर्टेंट एसेट होती है किसी भी ऑर्गेनाइजेशन के लिए, तो वो उसकी इंटेंजिबल एसेट कहलाती है। अब हमें क्लियर होगा कि एसेट्स क्या होती हैं और Depreciation जो है वो हमारा फिक्स एसेट के ऊपर लगता है। अब Depreciation क्या होता है ये भी हमें पता होना चाहिए। Depreciation का मतलब होता है फिक्स एसेट की वैल्यू के अंदर गिरावट आना। मतलब अगर आपके फिक्स एसेट की वैल्यू के अंदर गिरावट आ रही है तो उस गिरावट को हम Depreciation बोलते हैं। Depreciation is a permanent. Depreciation जो है एक permanent continuing and gradual fall है, यानी लगातार हो रहा है और धीरे धीरे हो रहा है, ग्रेजुअली फॉल कर रहा है in the value of fix fix asset की वैल्यू के अंदर कमी आ रही है। और उस कमी आने के कारण क्या क्या हो सकते हैं? सबसे पहला और बेसिक कारण, लॉजिकल कारण, आप एसेट को यूज़ करते हो, तो अगर आप एसेट को यूज़ करोगे तो उसकी वैल्यू में गिरावट तो आएगी, एसेट तो घिसेगी घिसेगी। दूसरा कारण, natural wear and tear. Asset use करोगे तो नॉर्मल टूटेगी फूटेगी, थोड़ा बहुत तो होगा ही तोड़ फोड़। तीसरी चीज़, एफ्लेक्स ऑफ टाइम। हर किसी एसेट की एक लिमिटेड लाइफ होती है, उस लाइफ के गुजर जाने के बाद जो है उसकी वैल्यू में गिरावट तो आती आती है। चौथी चीज़, ऑब्सोलेसेंस। ऑब्सोलेसेंस का मतलब हो गया आउटडेट होना। हर प्रोडक्ट अपने आप में कभी ना कभी आउटडेट तो होता ही होता है, और जब वो प्रोडक्ट आउटडेट होगा और मार्केट में नया प्रोडक्ट आएगा तो उसकी वैल्यू में गिरावट आएगी आएगी। अगला कारण है हमारे सामने एक्सीडेंट जाते, कई बार नॉर्मल एक्सीडेंट हो जाते हैं, आग लग जाती है और जो है एसेट्स को नुकसान पहुंच जाता है, तो उसकी वजह से भी उसकी वैल्यू में गिरावट आ सकती है। तो Depreciation का मतलब हो गया depreciation is a permanent continuing और gradual fall in the value of a fix asset, यानी आपकी वैल्यू फिक्स एसेट की वैल्यू में गिरावट आ रही है। अब एग्जैक्टली थोड़ा और डिटेल में जो है इसको देखते हैं, नीचे एक एग्जांपल देखते हैं, उससे आपको और अच्छे से क्लियर होगा Depreciation एग्जैक्टली होता क्या है। Furniture purchase rupees one lakh on first January twenty twenty one, यानी फर्नीचर आपने परचेज किया एक जनवरी ट्वेंटी ट्वेंटी वन को एक लाख रुपए का। यूजफुल लाइफ फाइव ईयर, यानी उसकी यूजफुल लाइफ कितनी है, पाँच साल। यानी हम एक्सपेक्टेड, हम अंदाज़ा लगा रहे हैं कि ये फर्नीचर जो है पाँच साल तो चली जाएगा, पाँच साल इसकी यूजफुल लाइफ है। स्क्रैप वैल्यू आफ्टर फाइव ईयर दस हज़ार, यानी अगर आप इसको पाँच साल बाद बेचोगे तो कुछ तो स्क्रैप इसका मिलेगा ही, कुछ तो स्क्रैप में कबाड़ में जाएगा ही जाएगा ये, तो स्क्रैप वैल्यू निकल के आती है इसकी दस हज़ार। यानी आप अगर फर्नीचर आज एक जनवरी को, एक जनवरी 2021 को लेकर आए एक लाख रुपए का, तो पाँच साल बाद यानी इकतीस दिसंबर 2025 एक जनवरी 2021 से ठीक पाँच साल कब होंगे? इकतीस दिसंबर 2025। तो इस तारीख को आपकी, आपका फर्नीचर जो है वो पाँच साल यूज़ होने के बाद दस हज़ार रुपये में बिक जाएगा। तो ये बताओ आपने इसका फ़ायदा कितने साल उठाया? पाँच साल में उठाया। तो आप ये कह सकते हो कि ये एक लाख रुपए आपका एक साल का खर्चा है? नहीं, ये आपके पाँच साल का खर्चा है। अकाउंटिंग यही बात कहता है। अकाउंटिंग कहता है आप इसको ये नहीं कह सकते कि ये आपका 2021 का खर्चा है, यानी आप इसको 2021 के खर्चे में डायरेक्टली पूरा एक लाख रुपए बुक नहीं कर सकते, क्योंकि आप इसका फ़ायदा पाँच साल तक उठाओगे, और अगर आप इसका फ़ायदा पाँच साल तक उठाओगे उसके खर्चे को भी पाँच साल में डिवाइड करोगे। आप पाँच साल में कैसे डिवाइड करोगे वो आपके ऊपर है। आप चाहो तो हर साल इक्वली उस खर्चे को बांट दो, या चाहो तो किसी साल ज़्यादा बांट दो तो किसी साल खर्चे को कम बांट दो, वो आपके ऊपर निर्भर करता है। लेकिन आप इस एक लाख रुपए को पूरा का पूरा 2021 के खर्चे में नहीं डालोगे। अब करना क्या होगा हमें, अब एक लाख में से दस हज़ार रुपये तो हमें रिकवर हो जाएगा, तो टोटल तो हमारा नेट खर्चा कितना आया? नेट खर्चा आया हमारा नब्बे हज़ार रुपये, नाइन्टी थाउजेंड रुपीज़। तो amount of rupees ninety thousand will be recorded in the books of account. तो हम नाइन्टी थाउजेंड के अपने खर्चे को अपने बुक्स ऑफ अकाउंट में शो करेंगे, कहाँ पर? पी एन एल अकाउंट के डेबिट साइड में, from first January twenty twenty one to thirty first December twenty twenty five. यानी हम इस नब्बे हज़ार रुपये को, इस नाइन्टी थाउजेंड को एक साल के खर्चे में नहीं डालेंगे, पाँच साल तक अपने पी एन एल अकाउंट में धीरे धीरे खर्चे के रूप में रिकॉर्ड करेंगे। तो अब किस साल में कितना करेंगे ये बहुत बड़ा सवाल है। क्या हम हर साल बराबर खर्चा डालेंगे, यानी हम नब्बे हज़ार को पाँच से डिवाइड कर देंगे, नब्बे हज़ार के पाँच हिस्से करेंगे तो हर साल अठारह हज़ार रुपये आएगा। तो पाँच साल तक हम जो है अठारह अठारह हज़ार रुपये डालेंगे तो हमारे नब्बे हज़ार पूरे हो जाएंगे। इस अठारह हज़ार रुपये हर साल डालने का मकसद समझो, इसका मकसद ये है, हम ये कहना चाहते हैं कि ये असेट यानी ये फर्नीचर हमें हर साल इक्वली बेनिफिट दे रहा है, यानी हर साल हमें ये इक्वल फ़ायदा पहुंचा रहा है, तो हम इसका खर्चा भी जो है हर साल इक्वल बुक कर रहे हैं अपने पी एन एल अकाउंट के अंदर। या फिर मैं आपको कहूँ ये खर्चा जो है, हम ये कहें कि जब नया नया फर्नीचर होता है तो नया नया फर्नीचर जो है आप लोगों को ज़्यादा फ़ायदा पहुंचाता है, उसके बाद जब वो थोड़ा पुराना हो जाता है तो फ़ायदा थोड़ा कम पहुंचाता है, और पुराना हो जाता है तो फ़ायदा थोड़ा कम पहुंचाता है। ऐसा कुछ कॉन्सेप्ट हो सकता है? नहीं हो सकता। लेकिन आप खुद सोचो मशीनरी के अंदर ऐसा कॉन्सेप्ट हो सकता है। अगर मशीनरी जब नई नई चलती है तो वो आपको ज़्यादा फ़ायदा पहुंचाती है, प्रोडक्शन कैपेसिटी ज़्यादा होती है। तो मशीनरी के केस में ऐसी भी सिचुएशन आती है कि आप कह सकते हो कि पहले साल में जब नई नई मशीन होगी तो वो आपको ज़्यादा बेनिफिट देगी, ज़्यादा आपकी प्रोडक्शन करके देगी रेदर देन आने वाले अगले सालों में। तो इसीलिए कई बार ऐसा होता है कि हम इस नब्बे हज़ार के खर्चे को इक्वली बुक करते हैं। कई बार ऐसा होता है इस नब्बे हज़ार के खर्चे को हम हर साल इक्वली बुक ना करते हुए स्टार्टिंग के कुछ सालों में ज़्यादा बुक करते हैं और बाद के सालों में कम बुक करते हैं। तो ये डिपेंड करता है। और अभी जितनी बातें मैंने बोली इन सभी बातों के ऊपर हम प्रैक्टिकल क्वेश्चन करेंगे और प्रैक्टिकली मैं आपको समझाऊंगा अच्छे से एक एक बात कि आखिर किस तरीके से जो है हम अपना मशीनरी वाला एग्जाम्पल लेके चलेंगे और किस तरीके से जो है अपना इक्वल खर्चे बांटने वाला एग्जाम्पल लेके चलेंगे। सब कुछ डिटेल में हम बात करेंगे। अभी फ़िलहाल के लिए इस एग्जाम्पल के लिए हम ये मान के चलते हैं कि फर्नीचर जो है वो हर साल इक्वल बेनिफिट देगा, और अगर फर्नीचर हर साल इक्वल बेनिफिट देगा तो उसका नब्बे हज़ार रुपये का खर्चा भी हम सा-, हर साल equally P N L account में बुक करेंगे। तो this allocation of depreciable amount of rupees ninety thousand. अब देखो ये जो नब्बे हज़ार रुपये है ये हर साल अकाउंट में कितना जाएगा, इक्वल जा रहा है अठारह अठारह हज़ार रुपये। और जब इक्वली अठारह अठारह हज़ार रुपये जा रहा है तो ये जो अठारह हज़ार जा रहा है ना, इस अठारह हज़ार को ही हम Depreciation बोलते हैं। यानी हमने जो खर्चा करा उस खर्चे को बांटना हर साल, यही हमारा Depreciation कहलाता है। तो Depreciation किसके ऊपर लगा, आपने नब्बे हज़ार रुपये के टुकड़े करे ना पाँच हिस्सों में, तो हमारा Depreciation लगा नब्बे हज़ार रुपये पे। तो नब्बे हज़ार रुपये को हम कहते हैं डेप्रिशिएबल अमाउंट, एक ऐसी अमाउंट जिसके ऊपर Depreciation लगेगा। और Depreciation लगने का मतलब हो गया हमने नब्बे हज़ार रुपये को डिवाइड कर दिया पाँच से, हमने नब्बे हज़ार रुपये के पाँच इक्वल टुकड़े करे और अठारह अठारह हज़ार रुपये हर साल अपने पी एन एल अकाउंट में खर्चे के नाम का बुक करते रहे, यानी Depreciation के नाम का बुक करते रहे। तो ये अठारह हज़ार रुपये ही हर साल जो है हमारा Depreciation कहलाता है। तो Depreciation कुछ भी नहीं है, Depreciation सिंपली क्या है, आप कोई फिक्स असेट परचेज करके लाओगे, उसमें से उसकी स्क्रैप वैल्यू को लेस करोगे तो नेट आपका कितना खर्चा पड़ा उसको जो है इक्वल बेसिस पे, या फिर जो है आप देख लोगे आपको बेनिफिट कौन से साल में ज़्यादा मिल रहा है, कौन से काल-, साल में कम मिल रहा है, उसके बेसिस पे अपने खर्चे को बांट दोगे डिपेंडिंग अपॉन आपकी उस एसेट की यूजफुल लाइफ कितनी है। अब फर्नीचर की हमारी यूजफुल लाइफ पाँच साल थी तो हमने पाँच इक्वल इंस्टॉलमेंट में इसको बांट दिया, जबकि अगर फर्नीचर की हमारी यूजफुल लाइफ दस साल होती तो आपको इसका फ़ायदा कितने साल तक मिलता है, दस साल तक, तो आप इसको दस साल में बांटते। तो डिपेंड करता है कि हमारी यूजफुल लाइफ कितनी होगी। Four important factors for computing depreciation, चार इंपॉर्टेंट फैक्टर्स हैं जो Depreciation कंप्यूट करने में आप लोगों की मदद करेंगे। पहली, कॉस्ट ऑफ एसेट। जैसे कि हमारी इस एग्जांपल में एक लाख रुपए हमारी कॉस्ट ऑफ एसेट थी, तो वैसे ही कॉस्ट ऑफ एसेट का मतलब होगा आपको एसेट कितने का पड़ा। अब देखो यहाँ पर जो है सिंपली एक लाख रुपए आपको दे रखी थी फर्नीचर की, तो फर्नीचर में तो यहाँ पर कोई दिक्कत नहीं थी, लेकिन अगर फर्नीचर की जगह मशीनरी होती तो मशीनरी का इंस्टॉलेशन चार्ज लगता है। जब हम मशीनरी परचेस करके लाते हैं तो मशीनरी ऐसा तो है नहीं कि हम लेकर आए और जो है ला के चलाना शुरू कर दिया, उसको जो है पूरा रेडी टू यूज़ करना होता है, पूरा उसका इंस्टॉल इंस्टॉलेशन होता है, उसका ट्रायल होता है, उसके बाद जो है वो रेडी होती है प्रोडक्शन करने के लिए। तो इंस्टॉलेशन का भी कुछ खर्चा लगेगा, ट्रायल रन एक्सपेंसेस के नाम का भी कुछ खर्चा लगेगा। तो वो खर्चा क्या हमारी कॉस्ट ऑफ एसेट का पार्ट बनेगा या नहीं बनेगा, या फिर जो है जो हम मशीनरी परचेस करके लाए थे सिर्फ परचेस प्राइस ही हमारे कॉस्ट ऑफ एसेट का पार्ट बनेगा। तो ये हमें देखना है कि अगर कॉस्ट ऑफ एसेट का मतलब क्या होता है। तो मैं बताता हूँ कॉस्ट ऑफ एसेट का मतलब होता है it includes all expenses incurred till the asset ready to use, सारे खर्चे till the asset ready to use. अगर जब तक आपकी एसेट रेडी टू यूज़ नहीं हो जाती जब तक के सारे खर्चे आपके कॉस्ट ऑफ एसेट का पार्ट बनेंगे। यहाँ पर मैंने नीचे एग्जांपल लिख रखे हैं, purchase price, installation charges, trial and expenses, freight charges.
एक्सेट्रा। कोई और भी खर्चे धीरे धीरे हमारे आते जाएंगे, वो मैं आपको बताते जाऊंगा कि और कौन कौन से खर्चे हमारे जो है जुड़ सकते हैं। लेकिन मेनली 90% क्वेश्चंस में आपके इतने ही खर्चे होंगे जो आपके कॉस्ट ऑफ एसेट का पार्ट बनेंगे। तो कॉस्ट ऑफ एसेट के अंदर हमारे खर्चे इंक्लूड होते हैं कहाँ तक के, अब आपकी एसेट रेडी टू यूज़ हो जाए वहाँ तक के खर्चे, यानी यूज़ करने के लिए तैयार हो जाए वहाँ तक के खर्चे हमारी कॉस्ट ऑफ एसेट का पार्ट बनते हैं। और उस कॉस्ट ऑफ एसेट के ऊपर ही हम Depreciation लगाते हैं। जैसे कि इस एग्जांपल के अंदर जो है हमारी कॉस्ट ऑफ एसेट 1 लाख रुपए थी, यानी यहाँ पर सिर्फ परचेज प्राइस हमारी कॉस्ट ऑफ एसेट थी। अगर यहाँ पर आपको, आपको जो है कोई इंस्टॉलेशन चार्ज या फ्रेट चार्जेस दिया होता दस हज़ार रुपये पंद्रह हज़ार रुपये, तो आप Depreciation 1 लाख रुपये मान के नहीं लगाते, आप जो है यहाँ पर उसको ऐड कर लेते दस हज़ार रुपये पंद्रह हज़ार रुपये जो भी दिया होता उसको ऐड करके, फिर उसमें से स्क्रैप वैल्यू माइनस करके और फिर जो आपकी नेट अमाउंट निकलता उसको आप 5 से डिवाइड करते, तब आपका Depreciation पर ईयर का निकल कर आता। तो सिंपली बहुत ईजी है, कोई ज़्यादा दिक्कत की बात नहीं है, मैं आपको एग्जांपल के थ्रू समझाऊंगा। तो कॉस्ट ऑफ एसेट का मतलब आपको समझ में आ गया, थोड़ा बहुत क्लियर होगा आपको। फिर हम बात करते हैं GST paid on purchase of asset is not a part of cost of asset, यानी आप जो है एसेट परचेस करके लाओगे तो उस टाइम पर जीएसटी भी पे करोगे, तो जीएसटी जो होता है हमारे परचेस प्राइस का पार्ट नहीं होता, यानी हमारे कॉस्ट ऑफ एसेट का पार्ट, पार्ट नहीं होता। भले ही आपने परचेस कर, एसेट परचेस करते समय जीएसटी पे किया था, क्यों नहीं होता? क्योंकि जीएसटी का क्या होता है ना, नॉर्मली हमें जो है इनपुट टैक्स क्रेडिट मिल जाता है, यानी वो जीएसटी जो है हमें वापस मिल जाता है। आप अभी फिलहाल के लिए इतना ही समझो कि हमें जीएसटी वापस मिल जाता है। तो जब हमारा कोई चीज़ खर्चा ही नहीं है, हमारे कॉस्ट ऑफ एसेट का पार्ट कैसे बनेगा? जो चीज़ हमारे लिए खर्चा ही नहीं है वो हमारी कॉस्ट ऑफ एसेट का पार्ट नहीं बनेगा, उसके ऊपर Depreciation नहीं लगेगा। आज जीएसटी कई तरीके का होता है, C G S T, S G S T, I G S T, तो वो उसके चक्कर में आपको नहीं पड़ना। आप सिंपली फिलहाल के लिए इतना ही समझो, बाकी जब हम जीएसटी के क्वेश्चन करेंगे तो और आपको अच्छे से क्लियरली अंडरस्टैंडिंग होगी इस बात की। दूसरा है हमारा estimated useful life of asset, यानी एसेट की यूजफुल लाइफ कितनी होगी। जैसे हमारे ऊपर वाले एग्जाम्पल में 5 साल हमारी यूजफुल लाइफ थी, उसी तरीके की हर एसेट की अपनी अपनी यूजफुल लाइफ होगी, वो आपको क्वेश्चन में बता रखी होगी। और यूजफुल लाइफ को कई बार जो है वो इकोनॉमिक लाइफ ऑफ एसेट भी कहता है, तो दोनों का मतलब सेम ही है, इससे आप कंफ्यूज मत होना। तीसरी आती है हमारी scrap value of asset. Scrap value of asset मतलब हो गया कि एसेट जो है यूजफुल लाइफ कंप्लीट होने के बाद एसेट का क्या रेट मिल जाएगा, एसेट कबाड़ में कितने का चले जाएगा, उसको बोलते हैं हम स्क्रैप वैल्यू ऑफ एसेट। तो इसी के दूसरा नाम होता है स्क्रैप वैल्यू का ही रेजिडुअल वैल्यू, तीसरा नाम होता है सैल्वेज वैल्यू। तो आपको किसी भी नाम से आ सकता है, तो आपको कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है। चौथी चीज़ होती है हमारी रेट ऑफ Depreciation. अब रेट ऑफ Depreciation का यहाँ किस तरीके से क्या काम होता है वो आपको मैं आगे एग्जांपल में समझाऊंगा, तब जाके आपको क्लियर होगा। ये रहा हमारा एग्जाम्पल, इसमें हम इन सभी बातों को अच्छे से समझते हैं। देखो, furniture purchase rupees one lakh on first January twenty twenty one. Furniture हमने परचेस किया 1 लाख रुपए का जनवरी 2021 में। Useful life 5 year, useful life कितनी है इसकी? 5 साल। सोल्ड आफ्टर 5 ईयर 10,000, 5 साल बाद बिक कितने का गया? 10,000 रुपये का। तो सिंपली वही कहानी हो गई।
कि एक लाख रुपए का हम एक जनवरी को लेकर आए, पाँच साल उसकी यूजफुल लाइफ है और दस हज़ार रुपये का हमें स्क्रैप मिल जाएगा उसका, यानी हमारा खर्चा कितना हुआ नेट नब्बे हज़ार रुपये का। अब इस नब्बे हज़ार रुपये को हम कितने साल तक फ़ायदा उठाएंगे इस फर्नीचर का, पाँच साल तक। तो पाँच साल तक हम इसको हर साल धीरे धीरे अपने खर्चों में बुक करेंगे, यानी अपने पी एन एल अकाउंट में बुक करेंगे। तो अब सवाल ये आता है क्या इक्वली बुक करेंगे या फिर जो है किसी साल ज़्यादा खर्चा बुक करेंगे, किसी साल कम खर्चा बुक करेंगे। अब ये देखते हैं आगे अपने क्वेश्चन के अंदर। तो हमें इतना तो समझ में आ गया कि amount of rupees ninety thousand will be recorded in the books of accounts from first January twenty twenty one to thirty first December twenty twenty five, यानी हम इस नब्बे हज़ार रुपये को पाँच साल में रिकॉर्ड करेंगे अपने बुक्स ऑफ अकाउंट्स में। इतना तो हमें क्लियर है। तो हम ये निकाल लेंगे कॉस्ट लेस रेजिडुअल वैल्यू, मैंने आपको कहा था स्क्रैप वैल्यू का ही दूसरा नाम होता है रेजिडुअल वैल्यू। फिर निकल के आएगी हमारी डेप्रिशिएबल अमाउंट, यानी ये अमाउंट के ऊपर हमें Depreciation निकालना है। अब देखना ये है इस नब्बे हज़ार रुपये का हर साल कितना हिस्सा पी एन एल अकाउंट में जाएगा, वो निकालने के अपने अपने मेथड होते हैं Depreciation के, यानी मेथड्स ऑफ चार्जिंग Depreciation. आखिर कितना अमाउंट जो है हर साल अपनी बुक्स ऑफ अकाउंट में हम Depreciation के नाम का बुक कर सकते हैं। तो इसके वेरियस मेथड्स होते हैं of charging depreciation, but the two most common method, depreciation निकालने के कई सारे मेथड्स होते हैं, लेकिन मोस्ट कॉमन मेथड होते हैं वो दो ही होते हैं। यानी आपको जो है नाइन्टी परसेंट या मैं कहूँ नाइन्टी फाइव परसेंट इन दोनों ही मेथड्स के क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, इसके अलावा किसी और मेथड के क्वेश्चन आपको देखने को नहीं मिलेंगे। तो ये दो मेथड हमारे लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट मेथड बन जाते हैं। पहला है हमारा स्ट्रेट लाइन मेथड, इसी का दूसरा नाम होता है fix percentage on original cost method, या फिर इसका तीसरा नाम होता है फिक्स इंस्टॉलमेंट मेथड। अब ये नाम क्यों पड़ा ये आपको धीरे धीरे समझ में आ जाएगा जैसे आप समझोगे। दूसरा है हमारा डिमिनिशिंग बैलेंस मेथड, इसको हम रिटर्न डाउन वैल्यू मेथड भी बोलते हैं और रिड्यूसिंग इंस्टॉलमेंट मेथड भी बोलते हैं। ये नाम भी क्यों पड़ा आपको समझ में आ जाएगा। सबसे पहले हम देखते हैं हमारा पहला method straight line method. Straight line method का सिंपली मतलब होता है आप अपने खर्चे को यानी इस नाइन्टी थाउजेंड को यूजफुल लाइफ में इक्वल बेसिस पर डिवाइड कर दो। यानी ऊपर जैसे हमने किया था इस नब्बे हज़ार रुपये को यूजफुल लाइफ आपकी पाँच साल है, आप पाँच से इसको डिवाइड कर दो अठारह हज़ार रुपये, नहीं अठारह हज़ार रुपये हर साल जो है अपने बुक्स ऑफ अकाउंट्स में रिकॉर्ड कर दो। यही बोलता है आपका स्ट्रेट लाइन मेथड। तो स्ट्रेट लाइन मेथड का सिंपल फॉर्मूला है Depreciation निकालने का। आप डेप्रिशिएबल अमाउंट पकड़ो यानी नाइन्टी थाउजेंड पकड़ो, divide by five, useful life पकड़ो और उसको जो है फाइव से डिवाइड करके हर साल इक्वल अमाउंट का अपना Depreciation अपनी बुक्स ऑफ अकाउंट में रिकॉर्ड कर दो। तो या फिर मैं इसको डेप्रिशिएबल अमाउंट कहूँ या डेप्रिशिएबल अमाउंट निकालने का हमारा तरीका क्या होता है, cost less estimated scrap value. आप इसमें से स्क्रैप वैल्यू को लेस कर लो अपनी कॉस्ट में से। अब देखो आपने सिंपली क्या करना है, इस नब्बे हज़ार रुपये को अपने बुक्स ऑफ अकाउंट में रिकॉर्ड करना है पाँच साल में। अगर आप हर साल अठारह हज़ार रुपये रिकॉर्ड करोगे तो पाँच साल में नब्बे हज़ार पूरे रिकॉर्ड हो जाएंगे। पाँच साल में नब्बे हज़ार का खर्चा पूरा बुक हो जाएगा बुक्स ऑफ अकाउंट में। अब रेट ऑफ Depreciation का क्या हिसाब किताब है, रेट ऑफ Depreciation का मतलब हो गया अमाउंट ऑफ Depreciation अपॉन में कॉस्ट ऑफ एन एसेट। मतलब क्या है इस बात का, आप सिंपली पहले फॉर्मूले को समझो। अमाउंट ऑफ Depreciation यानी अमाउंट ऑफ Depreciation कितना है हर साल का, अठारह हज़ार रुपये। टोटल कॉस्ट ऑफ Depreciation क्या है, एक लाख रुपये। अगर आप अठारह हज़ार डिवाइड बाय एक लाख इंटू में हंड्रेड करोगे तो निकल के कितना आएगा, अठारह परसेंट। अब ये अठारह परसेंट क्या निकल के आया, ये निकल के आया रेट ऑफ Depreciation. मतलब इस बात का क्या है, मतलब इस बात का सिंपली ये है कि जो अठारह हज़ार रुपये Depreciation की अमाउंट निकल कर आई थी, ये एक लाख रुपए का कितने परसेंट है, सीधी सीधी बात है। यानी आप कॉस्ट का कितना परसेंट Depreciation चार्ज कर रहे हो। सिंपल इसका मतलब यही है कि आप अपनी कॉस्ट का कितना परसेंट Depreciation चार्ज कर रहे हो, यही बताने को हम रेट ऑफ Depreciation कहते हैं। यानी आपको क्वेश्चन के अंदर रेट ऑफ Depreciation दे रखा है तो आप सिंपली Depreciation यानी इस अठारह हज़ार रुपये को निकालने के लिए अपनी कॉस्ट में मल्टीप्लाई कर सकते हो रेट ऑफ Depreciation, तो भी आपका अठारह हज़ार रुपये निकल के आ जाएगा। सेम वही बात है, अगर आपको रेट ऑफ Depreciation दे रखा है तो आप सिंपली अपनी कॉस्ट ऑफ एसेट से मल्टीप्लाई करो अपने रेट ऑफ Depreciation को, तो आपका Depreciation की पर ईयर की अमाउंट निकल कर आ जाएगी। तो अब आपको स्ट्रेट लाइन मेथड के थ्रू Depreciation निकालना समझ में आ गया कि आप Depreciation कैसे निकालते हो। सिंपल है, कुछ भी नहीं है। तो depreciation charge on every year is eighteen thousand. अब इसको किस तरीके से हम लिखेंगे या किस तरीके से चार्ज करेंगे वो मैं आपको यहाँ पर दिखाता हूँ। देखो, एक जनवरी दो हज़ार इक्कीस को हमने एसेट परचेज करी थी जिसकी कॉस्ट एक लाख रुपए थी। एक साल पूरा हो गया। Depreciation जो है एवरी ईयर के एंड में लगता है, ये बात आपको समझनी है कि Depreciation जो है हर साल के आखिर में लगता है। तो एक, एक साल पूरा होगा इकतीस दिसंबर दो हज़ार इक्कीस को। फिर हम Depreciation लगाएंगे पूरे साल का। Depreciation हमने ऊपर निकाला था, हर साल हम तय हुआ था कि हर साल अट्ठारह हज़ार रुपये लगेगा हमारे SLM method के थ्रू, यानी स्ट्रेट लाइन मेथड के अकॉर्डिंग जो है हर साल अठारह हज़ार रुपये लगेगा। तो हम अठारह हज़ार रुपये Depreciation लगाएंगे तो एक लाख में से अठारह हज़ार लेस करेंगे तो निकल के आएगा एटी टू थाउजेंड। यानी हमारी कॉस्ट थी एक जनवरी को, एक जनवरी दो हज़ार इक्कीस को एक लाख रुपये। एक साल में जो है एसेट घिस गई कितने, अठारह हज़ार से। तो अब एसेट की वैल्यू इकतीस दिसंबर दो हज़ार इक्कीस को क्या रह गई, एटी टू थाउजेंड। इसको बोलते हैं बुक वैल्यू। बुक वैल्यू का मतलब हो गया बुक्स ऑफ अकाउंट में आपके हिसाब से एसेट की वैल्यू कितनी है, एटी टू थाउजेंड रुपीज़। क्योंकि आपके हिसाब से जो मेथड आपने Depreciation का लगाया है उसके हिसाब से आपकी एक साल में अठारह हज़ार रुपये की एसेट घिस चुकी है और अब एसेट की वैल्यू एटी टू थाउजेंड रह गई। फिर एक साल पूरा होगा इकतीस दिसंबर दो हज़ार इक्कीस से लेके एक साल पूरा कब होगा, इकतीस दिसंबर दो हज़ार बाईस। फिर आप Depreciation लगाओगे, फिर आप अठारह हज़ार लगाओगे, क्योंकि आपने SLM method के थ्रू ये तय किया है कि आप हर साल अठारह हज़ार रुपये का Depreciation लगाओगे, या आपने ये माना है कि आपकी एसेट जो है हर साल अठारह हज़ार रुपये की घिसेगी। अठारह हज़ार रुपये की घिसेगी का मतलब हो गया कि आपको हर साल अठारह हज़ार रुपये का, यानी हर साल आपको इक्वल अमाउंट का बेनिफिट मिलेगा उस एसेट से। फिर आपने सेकंड ईयर में जो है अठारह हज़ार रुपये लेस करे तो अब आपकी एसेट की वैल्यू दूसरे साल के बाद कितनी रह गई, सिक्सटी फोर थाउजेंड रुपीज़। यानी इकतीस दिसंबर दो हज़ार बाईस को आपकी बुक वैल्यू कितनी है, सिक्सटी फोर थाउजेंड। फिर आप क्या करोगे, फिर आप लेस करोगे Depreciation, थर्टी फर्स्ट दिसंबर ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री को। फिर तीसरे साल के एंड पे अठारह हज़ार रुपये फिर लेस करोगे, एटीन थाउजेंड लेस करा तो निकल गया फोर्टी सिक्स थाउजेंड। तो एक thirty first December twenty twenty three को फोर्टी सिक्स थाउजेंड वैल्यू रह गई बुक वैल्यू। फिर सेम कहानी आप अपने अगले साल करोगे ट्वेंटी फोर में और ट्वेंटी फाइव में। ट्वेंटी फाइव के एंड में आपकी बुक वैल्यू रह जाएगी थर्टी फर्स्ट दिसंबर ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव को टेन थाउजेंड रुपीज़। बुक वैल्यू कितनी रह गई, टेन थाउजेंड रुपीज़। अब क्वेश्चन में कहा गया था कि स्क्रैप वैल्यू जो है वो पाँच साल बाद कबाड़ में ये फर्नीचर बिक जाएगा दस हज़ार रुपये का। तो दस हज़ार रुपये हमारे बुक्स ऑफ अकाउंट्स के हिसाब से दस हज़ार रुपये इसकी वैल्यू थी और दस हज़ार का ये हमारा बिक गया। तो हमें कितने का फ़ायदा और नुकसान हुआ इस असेट को पाँच साल यूज़ करने के बाद, यानी यूज़फुल लाइफ का पूरा यूज़ करने के बाद असेट को बेचने में हमें कितने का फ़ायदा नुकसान हुआ? कुछ भी नहीं, नील, ना प्रॉफिट हुआ ना लॉस हुआ, हमारी एसेट पूरी घिस गई। उसके बाद हमें लगा था इकतीस दिसंबर दो हज़ार पच्चीस को दस हज़ार रुपये की एसेट हमारी रह गई, ये हमने कबाड़ में बेच दी, हमें पूरे इसके दस हज़ार मिल गए, बात खत्म, हमारी ख़त्म कहानी। लेकिन ऐसा भी हो सकता है कि आपके हिसाब से बुक वैल्यू इकतीस दिसंबर को, यानी आपकी यूजफुल लाइफ खत्म होने के बाद आपकी बुक वैल्यू दस हज़ार रुपये आ रही है, लेकिन आपकी एसेट जो है स्क्रैप में पाँच हज़ार में बिकी, तो आपको पाँच हज़ार रुपये का नुकसान हो जाता, क्योंकि आपके हिसाब से वो एसेट दस हज़ार की है, लेकिन मार्केट में वो एसेट आपका कबाड़ में बिकी पाँच हज़ार रुपये में, या तो आपको लॉस हो जाता है यहाँ पर सेल करने पे पाँच हज़ार का। या फिर ऐसा भी हो सकता है कि आपके हिसाब से वो दस हज़ार वैल्यू थी और आपको वो एसेट स्क्रैप में पंद्रह हज़ार में बिक गई, तो आपको पाँच हज़ार रुपये का प्रॉफिट भी हो सकता था। तो डिपेंडिंग अपॉन सिचुएशन, इस एग्जाम्पल के अंदर ठीक है दस हज़ार रुपये की बुक वैल्यू थी और दस हज़ार रुपये का ही स्क्रैप में बिक गया तो बात खत्म हो गई। लेकिन कई बार सिचुएशन कुछ भी हो सकती है, आपको क्वेश्चन के अंदर कुछ भी दे सकता है वो। तो आपको क्लियर हो गया SLM method से जो है Depreciation हम किस तरीके से चार्ज करते हैं। तो अब इसके बाद हम देखेंगे अपना wdvmethod। तो wdvmethod जो है हम अपनी अगली क्लास में देखेंगे। ये क्लास आपको कैसी लगी आप जो है इसका कमेंट सेक्शन में फीडबैक जरूर देना, ताकि जो है हम इसी हिसाब से अपनी आगे की क्लासेस को प्लान कर सकें। कोई कमी हो तो आप उस बारे में भी आप बता सकते हैं, आप सजेशन दे सकते हैं। और अगर आपको वीडियो पसंद आई तो आप वीडियो को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कीजिए, ताकि हम भी मोटिवेट होकर आपके लिए इसी तरीके की क्लासेस जो है आगे कंटिन्यू कर सकें। और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ज़्यादा से। हम मिलते हैं अब अपनी अगली क्लास में।